बारी बारिश के कारण हुई अतिवरश्टी के चलते किसानों को अनेक समस्याओं का सामना करना पड़ा है जिसके चलते उनकी फसले भी बड़े पैमाने पर शतिकरस्थ हुई हैं इसके चलते पूर्व उर्जा मंत्री चंदरशेखा बावन कुले ने मुख्यम मंत्री से जल स से जल्द सर्वे कर किसानों को मदद मुहिया कराने की मांगी है साथ ही उनका कहना था कि किसानों को 25,000 रुपए हेक्टियर के हिसाब से मुआफजा दिया जाए मराटवला विदरबाबदे या साथ दियुशात मुठव नुख्यान जाला है सरकार पंचनावे करालता है यार नहीं प्रशासनाल तरशे आदेश नहीं है आनी ना डोन हो अपरत ना त्याटिकेन टेक्नलोजी हो अपरत है आनी सर्वे न करत केले मुळा सरकार केले मांगन गिली नाई है पालक मंत्र आपले गावा पुर्त काम करता है जिल्ले अचर काई घ्यन देन रायला नहीं आन त्याबडों माननी मुख्य मंत्रा नी जी घोष्णा केली या प्रिवणने ता घोष्णा केला त्यानी एक कई घोष्णा पूर्णा केली नाई पंचिमान आज स्वयाबिन गेला कापूस गेला सर्वस पिग गेला है तर मानाने मुख्यमंत्रा नी तातरी न तीन दूसा सर्वे करूँँण टेक्नलाईट ओपर करूँण 55,000 रुपी हेक्टरी शेतकर न तातरी न देवे आने तातरी न आता शेतकर लगर जाए समोर दिवाडी दसरा है उबपिग गेला है शेतकरी आतमत्ते औरा निला है अने मनोन तातरी न सरकान वदद के लिए ये मागनी है